तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ सबका फेवरेट आलू पराठा। इसे हम बिल्कुल ढाबा स्टाइल में बनाएँगे। साथ ही इसे मैं तीन तरह से स्टफिंग करने के लिए भी बताऊँगी ताकि सभी इस पराठे को आसानी से बना सकें और बिल्कुल यूनिफॉर्म स्टफिंग के साथ बनाएँगे।
Namaskar dosto, मैं सपना आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल cooking plus tips में। अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। तो चलिए आज की recipe शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले पराठे के लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक चम्मच साबुत धनिया लिया है, एक चम्मच साबुत जीरा लेंगे, साथ ही आठ से दस काली मिर्च भी ले लेंगे। अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेंगे। इस तरह से जब हम मसालों को भूनकर और कूटकर पराठे में डालेंगे तो पराठे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। मसाले को बस गोल्डन होने तक भुने, इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग जाती है। तो बस अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे निकाल लें और ठंडा होने के बाद इसे हम पीस लेंगे। अब इसी बर्तन में एक चम्मच तेल डाल देंगे। इसमें हम पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। साथ ही दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च भी डालेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से लहसुन और मिर्च को भूनकर पराठे में डालेंगे तो लहसुन और मिर्च का कच्चापन नहीं आएगा और पराठा हमारा बहुत ही tasty लगेगा। बस इसे एक से दो मिनट के लिए ही भुनना है और इसे भी हम निकाल लेते हैं और ठंडा होने के बाद इसे भी हम कूट लेंगे। मसाले ठंडे हो चुके हैं तो इसे हम कूट लेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी डालकर कूट सकते हैं, पर इस तरह से मसाले को कूटने से मसाले का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। मसाले को थोड़ा दरदरा ही पीसें। अब इसी खल में हम ये मिर्च और लहसुन को भी डालकर कूट लेंगे। अगर हम पराठे का मसाला अच्छा बनाएं तो पराठा हमारा बहुत ही tasty बनेगा। फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरह से आलू पराठे की recipe को ज़रूर ट्राई करें। तो अब पराठे के लिए हम आटा तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने डेढ़ कटोरी गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें दो से तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल की जगह घी भी ले सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देंगे। अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से आटे को तेल के साथ अच्छी तरह से मिला लें, इससे पराठे हमारे बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। इस प्रोसेस को ज़रूर फॉलो करें। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। जैसा हम रोटी बनाने के लिए डो बनाते हैं उससे थोड़ा सॉफ्ट ही डो तैयार करें। अगर हम सॉफ्ट डो लगाएंगे तो पराठे की स्टफिंग अच्छी तरह से स्प्रेड होगी। तो ध्यान रहे, डो हमें सॉफ्ट ही तैयार करना है। डो हमारा तैयार है। अब इसे हम ढककर पाँच मिनट के लिए रख देंगे।
अब स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने छः उबले हुए आलू लिए हैं। इसे अच्छी तरह मैश कर लें हाथों की सहायता से या फिर मैसर की सहायता से। आप चाहें तो इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। बस किसी भी तरह से आलू को अच्छी तरह मैश कर लें। अब यहाँ मैं एक बड़े साइज़ का प्याज डाल रही हूँ। इसे बारीक काट लिया है। फ्रेंड्स, प्याज इसमें ऑप्शनल है। आप चाहें तो प्याज ना डालें, पर मुझे आलू पराठे में प्याज का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसमें ये कुटा हुआ मसाला भी डाल देंगे। सभी मसाले को डाल देते हैं। साथ ही ये लहसुन और मिर्च को भी डाल देंगे। सभी मसालों को अच्छी तरह निकाल लें। अब इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। साथ ही नमक भी डाल देंगे स्वाद के हिसाब से। ध्यान रहे, नमक हमने आटे में भी डाला है तो नमक सावधानी पूर्वक डालें। और इसमें कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डाल देंगे। अब इन सबको अच्छी तरह से मिला लें। बस आलू पराठे के लिए स्टफिंग हमारी रेडी है। तो चलते हैं अब पराठा बनाने की ओर। आटा भी हमारा अच्छा सेट हो चुका है। एक बार इसे मिला लें और थोड़ा सूखा आटा लेकर इसकी हम लोई तैयार कर लेंगे। इससे पराठा बनाने में आसानी होगी। तो अब जल्दी से पराठे को हम स्टफ़ कर लेंगे। तो एक लोई लेकर इसमें थोड़ा सूखा आटा लगा लेंगे और इसे हम थोड़ा बेल लेंगे। आलू का यह स्टफिंग लेकर हम ये रोटी के ऊपर रख देंगे और जिस तरह से मोमोज की हम कवरिंग बनाते हैं, उसी तरह से इसे हमें बंद करना है। किनारों को एक साथ लेते जाएँ और सभी किनारों को आपस में बंद कर दें, एक्स्ट्रा पार्ट को निकाल दें। इस तरह से अब पहले हाथों से अच्छी तरह दबा लें। फ्रेंड्स, पहले हाथों से ही दबाएँ, जिससे हमारी स्टफिंग अच्छी तरह फैल जाएगी। और अब बेलन की सहायता से हल्के हाथों से इसे बेल लें। पराठे को हल्के हाथों से ही बेलें। एक पराठा रेडी है। अब चलते हैं दूसरी स्टफिंग की ओर। तो एक लोई ले लेंगे, इसमें थोड़ा सूखा आटा लगाएँगे और फिंगर्स की सहायता से इस तरह से घुमाते जाएँ। उंगलियों की सहायता से आटे को दबाते हुए इस तरह से फैलाते जाएँ। इसे कटोरी का शेप दे दें और स्टफिंग को हम इसके बीच में रखकर किनारों को एक साथ जोड़कर बंद कर देंगे।
फ्रेंड्स, आप आलू पराठे को किसी भी मेथड से बना सकते हैं। अब इसमें सूखा आटा लेकर पहले हाथों की सहायता से ही इसे हम फैला लेंगे, फिर बेलन की सहायता से इसे भी हम हल्के हाथों से बेल लेंगे। दूसरा पराठा भी बेल कर रेडी कर लिया है। अब चलते हैं तीसरे प्रोसेस की ओर। तो लोई इस बार छोटी लें और इसकी हम पतली पतली दो रोटियां बेल लेंगे। फ्रेंड्स, जिनको paratha बनाना मेहनत का काम लगता है उनके लिए ये सबसे आसान मेथड है। और स्टफिंग को लेकर इस तरह से रोटी के ऊपर फैला दें और दूसरी रोटी भी हम इसके ऊपर रख देंगे और किनारों को आपस में चिपका दें और इसे भी हल्के हाथों से थोड़ा बेल लें। फ्रेंड्स, आप किसी भी मेथड से paratha बनाएं, सभी का टेस्ट सेम ही आएगा। हमने सेम ही स्टफिंग सब में यूज़ की है। तो जिनको paratha बनाना मेहनत का काम लगता है वो भी अब इस मेथड से paratha बनाएं और खाएं। यहाँ तवा गर्म होने के लिए रखा था। अब इसके ऊपर ये paratha डाल देंगे और एक मिनट के लिए इसे हम एक साइड से पक जाने देंगे। गैस का फ्लेम आप मीडियम ही रखें। पलट देते हैं पराठे को। दूसरी साइड से भी पराठे को थोड़ा सिक जाने दें और ऊपर से थोड़ा रिफाइंड ऑयल लगा देंगे। आप चाहे तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोबारा से इसे हम पलट लेंगे और थोड़ा तेल इस साइड से भी लगा देते हैं। बस अब पराठे को अलटते पलटते हुए अच्छी तरह सेक लें ताकि ये अच्छा क्रिस्पी हो जाए। इस तरह से पराठे को दबाते जाएं जिससे paratha हमारा अच्छी तरह फूल भी जाएगा। अगर paratha नहीं भी फूलता है तो कोई बात नहीं, फिर भी हमारा paratha बहुत ही tasty बनेगा। तो एक paratha बनकर हमारा रेडी है। इसी तरह से हम सभी पराठे को सेक लेंगे। फ्रेंड्स, एक बार इस तरह से पराठे की recipe को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही tasty बनती है। और इसे गर्मा-गर्म सर्व करें बटर और दही के साथ, बहुत ही tasty बनती है। और आपको मेरी recipe कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you for watching.